Hello students, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. मैं हूं डॉक्टर मुस्कान और आज मैं लेकर आई हूं आपके लिए chapter 5 cellular process का बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक जो है photosynthesis. सो स्टूडेंट्स, photosynthesis कहाँ होता है? तो photosynthesis प्लांट्स में होता है एंड photosynthesis एक प्रोसेस है जिससे प्लांट्स अपनी एनर्जी को प्रोड्यूस करते हैं एंड then अपनी बाकी की प्रोसेसेस करते हैं। तो photosynthesis का मेन साइट क्या है? क्लोरोप्लास्ट। प्लांट्स क्या करते हैं स्टूडेंट्स? तो ये सारी चीज़ें क्लोरोप्लास्ट में होती हैं, कार्बन डाइऑक्साइड का यूटिलाइजेशन करते हैं एंड साथ ही वाटर की मदद से वो क्या करते हैं, वो हमारा ग्लूकोज का मॉलिक्यूल बनाते हैं जिससे वो अपनी एनर्जी को प्रोड्यूस करते हैं एंड ऑक्सीजन का रिलीज करते हैं। तो इससे पहले हम डीप में photosynthesis में जाएं, हम थोड़े अपने बेसिक्स ब्रश अप कर लेते हैं। सो स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम देखते हैं कि क्लोरोप्लास्ट का स्ट्रक्चर कैसा होता है। क्लोरोप्लास्ट वो साइट है जहां पे photosynthesis होता है प्लांट्स के अंदर। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ chloroplast. Chloroplast is a double membrane bound structure. ये उसकी outer membrane and this is उसकी inner membrane. यहाँ पे मैं लेबल कर देती हूँ, ये है हमारी outer membrane एंड ये है हमारी inner membrane. जैसे हमें पता है स्टूडेंट्स, प्लांट्स में जो क्या रहती है, प्लांट्स में क्लोरोप्लास्ट के अंदर रहता है स्ट्रोमा। जैसे न्यूक्लियस के अंदर के टिश्यू को क्या कहते हैं हम, न्यूक्लियोप्लाज्म। सेल के अंदर के कहते थे साइटोप्लाज्म। वैसे ही प्लांट्स के जो इनर मटेरियल है उसको हम क्या कहते हैं, स्ट्रोमा। तो यहाँ पे मैं ड्रॉ कर देती हूँ, ये है हमारा स्ट्रोमा। इसी स्ट्रोमा में स्टूडेंट्स एक स्टैक लाइक सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर्स पाए जाते हैं। कैसे? स्टैक लाइक सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर्स, जिनको हम क्या कहते हैं, जिनको हम थाइलाकॉइड कहते हैं। ठीक है, ये स्ट्रक्चर्स बहुत बंडल्स में अवेलेबल रहते हैं और एक नहीं बहुत ही न्यूमरस बंडल्स रहते हैं ये। तो इसी स्ट्रोमा के अंदर हमें मिलते हैं स्टैक लाइक सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर्स। यहाँ पे मैं ड्रॉ कर देती हूँ उन्हें। तो देखो ऐसे स्टैक लाइक सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर्स हमें पाए जाते हैं स्ट्रोमा के अंदर। ये रहे। एक स्टैक को क्या कहते हैं हम, एक सिलेंड्रिकल स्टैक को हम कहते हैं थाइलाकॉइड। क्या कहते हैं? थाइलाकॉइड। और ये बहुत सारे स्टैक में ऐसे मिलते हैं। तो यहाँ पे हम इसको लेबल कर देते हैं। ये क्या है? ये है हमारा Thylakoid. So this is thylakoid, जो किस तरीके का होता है? जो स्टैक की तरह हमारी स्ट्रोमा में पाए जाते हैं। इन थाइलाकोइड के अंदर क्या होता है? इन थाइलाकोइड के अंदर ही तो सारा कह सकते हो photosynthesis की प्रोसेस होती है। ये जो थाइलाकोइड्स रहते हैं स्टूडेंट्स, ये किससे कनेक्टेड रहते हैं? तो ये एक स्ट्रक्चर से कनेक्टेड रहते हैं एक दूसरे से, जिनको हम क्या कहते हैं? जिनको हम कहते हैं स्ट्रोमल लैमेला। तो क्या कहते हैं इन्हें? इन्हें हम कहते हैं स्ट्रोमल लैमेला। तो ये रहे मेरे स्ट्रोमल लैमेला, या सिर्फ लैमेला भी कह सकते हो। अगर ये प्लूरल है तो लैमेले बहुत सारे हैं हमारे। इतना क्लियर है? एक है तो लैमेला। अब स्टूडेंट्स, ये जो स्टैक लाइक स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है, इस पूरे को ऑल टुगेदर हम क्या कहते हैं? इस पूरे को ऑल टुगेदर हम कहते हैं ग्रैनम। और अगर ये कई सारे हों तो इनको क्या कहेंगे? जब ये बहुत सारे होते हैं तो इनको कहते हैं ग्रैनम, जब ये सिंगल होते हैं तो इनको कहते हैं ग्रैना। इतना क्लियर है आपको? तो ये है पूरा स्ट्रक्चर किसका? हमारे क्लोरोप्लास्ट का। यहाँ पे मैं लिख देती हूँ chloroplast. I hope this much is clear to you. अब स्टूडेंट्स, हमारी जो सेल्स रहती हैं, क्लोरोप्लास्ट सेल्स रहती हैं, इनमें दो टाइप के स्ट्रक्चर्स होते हैं। एक होते हैं क्लोरोप्लास्ट सेल्स, एक होते हैं ल्यूकोप्लास्ट सेल्स। क्लोरोप्लास्ट सेल्स क्या होते हैं? ये क्रोमैटोजेनिक स्ट्रक्चर्स होते हैं। क्या होते हैं? क्रोमैटोजेनिक स्ट्रक्चर्स। और इनमें क्या मिलता है? क्लोरोफिल। क्या मिलता है? क्लोरोफिल, जिसकी वजह से क्या होता है? Photosynthesis in the presence of light. उसी तरह ल्यूकोप्लास्ट सेल्स जो होते हैं वो पेल, ओपेक से कलरलेस स्ट्रक्चर्स होते हैं, जिनमें हम स्टोर करते हैं अपना ऑयल, न्यूट्रिएंट्स एंड फूड। इतना क्लियर है? तो मैं बता देती हूँ, दो टाइप के सेल्स हमें प्लास्टिड्स में पाए जाते हैं। इतना क्लियर है? इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलो, टू टाइप्स के सेल हमें प्लास्टिड्स में पाए जाते हैं। टू टाइप्स ऑफ सेल कहाँ मिलते हैं हमें? प्लास्टिड्स में। वो कौन से होते हैं? क्लोरोप्लास्ट सेल्स एंड हमारे ल्यूकोप्लास्ट। कौन से होते हैं? ल्यूकोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट सेल्स जो होते हैं स्टूडेंट्स, वो क्या करते हैं? वो क्रोमैटोजेनिक सेल्स होते हैं। कैसे? उनमें कलर पिगमेंट्स होंगे, क्रोमैटोजेनिक पिगमेंट्स मिलते हैं। कैसे मिलते हैं? क्रोमैटोजेनिक पिगमेंट्स पाए जाते हैं हमें किसमें? हमारे क्लोरोप्लास्ट सेल्स में। उनका काम क्या होता है? photosynthesis कराना। क्या कराना? photosynthesis.
इतना क्लियर है? उसी जगह ल्यूकोप्लास्ट सेल्स जो होते हैं स्टूडेंट्स, वो क्या करते हैं? वो कलरलेस स्ट्रक्चर्स होते हैं। कैसे? कलरलेस स्ट्रक्चर्स होते हैं और उनका काम क्या होता है? स्टोरेज का। तो storage of ions, oils, nutrients, food, ये सारी चीजें कौन करते हैं? ल्यूकोप्लास्ट करते हैं। तो इनका मेन फंक्शन क्या होता है? स्टोरेज का। इतना क्लियर है आपको? तो ये थे बेसिक्स। अब मैंने आपको ये क्यों समझाया, अब आपको समझ आएगा। चलो स्टूडेंट्स, इतना हमें क्लियर हो गया कि photosynthesis क्लोरोप्लास्ट में हो रहा है, ठीक है। अब photosynthesis दो टाइप में हम डिवाइड करते हैं। चलो डिवाइड कर देते हैं। चलो आ जाओ, यहाँ पे मैं लिख रही हूँ photosynthesis. photosynthesis के बारे में हम समझ गए। अब हम देखते हैं कि उनके टाइप्स क्या होते हैं। तो photosynthesis दो टाइप के होते हैं। एक होती है हमारी लाइट रिएक्शन, क्या होती है? लाइट रिएक्शन, एंड दूसरी होती है हमारी डार्क रिएक्शन। कौन सी रिएक्शन? Dark reaction. इतना क्लियर है? आराम आराम से समझते हैं पूरा, आज सारे कंसेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे आपके। तो बच्चों, लाइट रिएक्शन में उसके नाम में ही लिखा है लाइट, मतलब in the presence of light. तो ये कैसी है? ये है हमारी लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन। कैसी होगी? Sunlight dependent reaction. उसी जगह ये कैसी होगी हमारी डार्क रिएक्शन? उसके नाम में ही लिखा है डार्क, मतलब उसको उजाले की जरूरत नहीं है। तो ये लाइट इंडिपेंडेंट रिएक्शन, ये कैसी होगी? Light independent reaction. इतना क्लियर है आपको? अब बच्चों, जो हमारी लाइट रिएक्शन होती है वो फर्दर दो टाइप में डिवाइड होती है। कैसे कैसे, कौन कौन से देख लेते हैं। एक होते हैं हमारी साइक्लिक फोटो फॉस्फोराइलेशन, क्या कहते हैं? साइक्लिक फोटो फॉस्फोराइलेशन। और दूसरा टाइप क्या होता है? Non cyclic photophosphorylation, non cyclic photo phosphorylation. And dark reaction को क्या कहते हैं? तो डार्क रिएक्शन को हम कह सकते हैं सी थ्री साइकिल, और क्या कह सकते हैं हम इसको? कह सकते हैं कैल्विन साइकिल। क्या कहते हैं? सी थ्री साइकिल या कैल्विन साइकिल।
इतना क्लियर है आपको सी थ्री साइकिल या कैल्विन साइकिल। अब स्टूडेंट्स, इसका जिस्ट समझना इंपॉर्टेंट है कि ये रिएक्शंस हो क्यों रही हैं। तो बच्चों, हम लाइट रिएक्शन करते हैं टू प्रोड्यूस एनर्जी, क्योंकि हमें पता है photosynthesis क्या है। हमने कार्बन डाइऑक्साइड का यूटिलाइजेशन करा वाटर की मदद से in the presence of sunlight, और क्या करा हमने, एनर्जी प्रोड्यूस करी in the form of glucose. तो ये जो एनर्जी हमें मिली, फिर ग्लूकोज को हम ब्रेक डाउन करते हैं, एटीपी का प्रोडक्शन करते हैं, एनएडीपीएच का प्रोडक्शन करते हैं। तो ये जो हम एनर्जी का प्रोडक्शन कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं? तो बेसिकली हम शुगर को बनाने के लिए कर रहे हैं। जो हमारा ग्लूकोज का मॉलिक्यूल है उसको बनाने के लिए ये सारी प्रोसेसेस हो रही हैं। तो लाइट रिएक्शन क्योंकि ये सनलाइट में हो रही है और मेन एनर्जी प्रोड्यूस होती है, तो लाइट रिएक्शन हम करते हैं to produce ATP and energy. And dark reaction क्यों करते हैं? क्योंकि हमें शुगर का प्रोडक्शन करना है। तो डार्क रिएक्शन शुगर का प्रोडक्शन करती है एंड लाइट रिएक्शन एनर्जी का प्रोडक्शन करती है। तो यहां मैं लिख देती हूं कि लाइट रिएक्शन क्या करती है, एटीपी और एनर्जी प्रोड्यूस करती है। क्या करती है? एटीपी और एनर्जी प्रोड्यूस करती है। वेयर एज डार्क रिएक्शन क्या करती है? तो डार्क रिएक्शन का पर्पस है शुगर को बनाना। क्या बनाना? शुगर के मॉलिक्यूल को बनाना। ठीक है, इतना समझ गए। अब बच्चों, लाइट रिएक्शन की लोकेशन क्या है, वो कहाँ होती है? तो लाइट रिएक्शन यूजुअली होती है थाइलाकोइड मेम्ब्रेन में। याद रख लो, लाइट रिएक्शन कहाँ हो रही है? थाइलाकोइड मेम्ब्रेन में। कहाँ हो रही है? थाइलाकोइड मेम्ब्रेन में। और डार्क रिएक्शन कहाँ हो रही है हमारी? तो डार्क रिएक्शन हमारी होती है स्ट्रोमा में। कहाँ होती है? स्ट्रोमा में। अब इसको याद करने का क्या तरीका है? अब देखो, डार्क रिएक्शन ने क्या प्रोड्यूस करा? शुगर प्रोड्यूस करा। शुगर स्टार्ट किससे होता है? एस वर्ड से। तो शुगर कहाँ प्रोड्यूस होगा? शुगर प्रोड्यूस होगा स्ट्रोमा में। एंड लाइट रिएक्शन का क्या काम है? लाइट रिएक्शन का काम है डार्क रिएक्शन के लिए एनर्जी प्रोड्यूस करना, ताकि वो शुगर बना सके। तो लाइट रिएक्शन कहाँ होगी? हमारी थाइलाकोइड मेम्ब्रेन में। इतना क्लियर है आपको? तो ये है बेसिक कि लाइट एंड डार्क रिएक्शन में डिफरेंशिएशन क्या होता है। सबसे पहले हम आप पढ़ेंगे लाइट रिएक्शन के टाइप्स, जो थे non cyclic photophosphorylation and cyclic photophosphorylation. So students, चलो स्टार्ट करते हैं। इतना क्लियर है? इसका स्क्रीनशॉट ले लो।
अब बच्चों उससे पहले थोड़ी थ्योरी देख लेते हैं। photosynthesis कहाँ है? तो photosynthesis होती है हमारी क्लोरोप्लास्ट में। अब students, the energy of light is captured by various photoreceptor pigments molecules which includes chlorophyll A. तो बहुत सारे पिगमेंट्स हैं जो लाइट सेंसिटिव होते हैं। कौन-कौन से हैं वो? Chlorophyll A, xanthophylls, carotenoids and other chlorophyll which are found in chloroplast. हमने देखा था क्लोरोप्लास्ट क्या है, तो क्लोरोप्लास्ट कलर पिगमेंट सेल्स ही तो हैं। तो कौन-कौन से होते हैं पिगमेंट सेल्स? हमारे क्लोरोफिल, कैरोटेनॉइड, ज़ैंथोफिल्स। तो ये सारे कहाँ मिलते हैं? ये सारे हमें मिलते हैं क्लोरोप्लास्ट में। अब चलो, ये क्यों करते हैं? क्योंकि they are used to produce high energy. अभी हम लाइट कैप्चर की बात कर रहे हैं, मतलब हम लाइट रिएक्शन की बात कर रहे हैं। और मैम ने बहुत अच्छे से हमें समझाया था कि light reaction in the presence of light हो रही है, तो वो क्यों होती है? To produce energy. Clear है? चलो अब बच्चों, these electrons are utilized in the production of ATP. हमें पता है क्या करते हैं हम इससे, हम इससे ATP प्रोड्यूस करते हैं, and NADPH, और through a series of reaction which is called light reaction और photosynthesis. क्लियर है? अब चलो, ATP and NADPH2 formed in the process of light reaction reduce carbon dioxide. हमने देखा ही था कार्बन डाइऑक्साइड, और क्या करते हैं, with the help of water in the presence of sunlight हमें शुगर का मॉलिक्यूल देता है। Convert into 3 phosphoglycerate by a series of reaction. ये अब हम बात कर रहे हैं डार्क रिएक्शन की। तो डार्क रिएक्शन में बच्चों लाइट नहीं होती, लेकिन हमें शुगर का प्रोड्यूस करना है, तो तब हम कैल्विन साइकिल में जाते हैं। चलो अभी कंफ्यूज होने की कोई ज़रूरत नहीं है, अब हम इसके कंसेप्ट समझते हैं। तो सबसे पहले हम आते हैं लाइट रिएक्शन के टाइप्स पे। कैल्विन साइकिल के बारे में बिल्कुल टेंशन मत लो, अभी बहुत अच्छे से मैं समझाऊंगी कैल्विन साइकिल। तो सबसे पहले मैं आती हूँ लाइट रिएक्शन पे, ठीक है। मैंने अभी आपको बताया था photosynthesis दो टाइप के होते हैं, light reaction and dark reaction. Light reaction मैंने बताया था आपको in the presence of sunlight होती है। फिर लाइट रिएक्शन को मैंने फर्दर क्लासिफाई करा था cyclic photo, photophosphorylation and non cyclic photophosphorylation. तो सबसे पहले स्टूडेंट्स मैं स्टार्ट कर रही हूँ लाइट रिएक्शन का साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन। क्या स्टार्ट कर रही हूँ? साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन। तो यहां मैं हेडिंग डाल देती हूँ साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन।
अब बच्चों फोटोफॉस्फोराइलेशन का क्या मतलब हुआ? मतलब हम in the presence of sunlight क्या कर रहे हैं, हम फॉस्फेट का मॉलिक्यूल ऐड कर रहे हैं in the presence of sunlight. और साइक्लिक क्या हुआ? इसका मतलब अभी मैं आपको जस्ट समझाऊंगी कि इसको साइक्लिक क्यों कहते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम देख लेते हैं कि साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन कहाँ होता है। तो लोकेशन ऑफ साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन है, इसका हर पॉइंट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, बहुत अच्छे से नोट डाउन करो। तो साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन का लोकेशन है हमारा स्ट्रोमा का जो लैमेला होता है। क्या है? स्ट्रोमा का जो लैमेला होता है, जो मैंने आपको बताया था, ये मेरी थाइलोकॉइड्स, इस थाइलोकॉइड्स को अटैच कौन कर रहा है? तो इस थाइलोकॉइड को जो एक स्ट्रक्चर अटैच कर रहा है उसको हम क्या कहते हैं? Stroma lamella. इस स्ट्रोमा लैमेला में ही होती है हमारी साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन। इतना क्लियर है आपको? चलो अब इधर पे ही दो टाइप के यूजुअली फोटो सिस्टम्स होते हैं, बट साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में सिर्फ एक फोटो सिस्टम का यूज होता है। अब बच्चों फोटो सिस्टम्स क्या होते हैं? तो फोटो सिस्टम्स या इनको हम कह सकते हैं पीएस, दो टाइप के होते हैं ये, PS one and PS two. तो ये हमें मिलते हैं कहाँ? हमारे थाइलोकॉइड्स में और स्ट्रोमल लैमेला में। पी एस वन क्या होता है स्टूडेंट्स? एक हमारा मेन पिगमेंट होता है जिसको हम कहते हैं क्लोरोफिल ए। एक होता है हमारा main pigment that is chlorophyll A. दोनों में, दोनों में हमें मिलता है क्लोरोफिल ए। इसी के साथ एक्सेसरी पिगमेंट्स अटैच रहते हैं इसके ऊपर। तो इसके ऊपर मैं जोड़ देती हूँ एक्सेसरी पिगमेंट्स। तो यहाँ पे है मेरे एक्सेसरी पिगमेंट्स, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पे मैं लिख देती हूँ ये क्या है मेरा मेन पिगमेंट और ये है मेरे एक्सेसरी पिगमेंट्स। ये रहे मेरे एक्सेसरी पिगमेंट्स और वो है मेरा मेन पिगमेंट। इतना क्लियर है? अब बच्चों पी एस वन कितने नैनोमीटर की वेवलेंथ की लाइट को रिफ्लेक्ट करता है? तो ये करता है 700 नैनोमीटर की लाइट को रिफ्लेक्ट, ठीक है। हर पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। पी एस टू कौन सी लाइट को करता है? तो पी एस टू करता है 680 नैनोमीटर वेवलेंथ की लाइट को रिफ्लेक्ट। इतना क्लियर है आपको? अब बच्चों ये है हमारे फोटो सिस्टम्स जो करवाते हैं photosynthesis. अब आ जाओ, अब सबसे पहले हम थे हमारी लाइट रिएक्शन की साइक्लिक पे। तो साइक्लिक हमने देखा कहाँ हो रहा है? स्ट्रोमा की लैमेला में। यहाँ पे मैं लिख देती हूँ लैमेला।
अब बच्चों उसके बाद हमने देखा था इसमें सिर्फ एक ही सिस्टम इन्वॉल्व है, वो है फोटो सिस्टम वन। तो सबसे पहले यहाँ मैं ड्रॉ कर रही हूँ फोटो सिस्टम वन। यहाँ पे मेरा मेन पिगमेंट जो है क्लोरोफिल ए, उसी के साथ क्या आ जाएगा मेरा एक्सेसरी पिगमेंट्स। यहाँ पे मैं ड्रॉ कर देती हूँ मेरे एक्सेसरी पिगमेंट्स। अब बच्चों ये जो प्रोसेस है ये कहाँ हो रही है? ये होती है in the presence of sunlight. तो यहाँ पे चंद हमारे सन का होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो ये रहा सन। अब बच्चों यहीं पे ही एक इलेक्ट्रॉन रिसेप्टर होता है जिसको क्या कहते हैं, फोटो इलेक्ट्रॉन रिसेप्टर, ठीक है। ये रहा मेरा इलेक्ट्रॉन रिसेप्टर, क्लियर। और कॉम्प्लेक्सेस क्या मिलते हैं? तो हमें मिलता है प्लास्टोक्विनॉन, फेरोडॉक्सिन, यहाँ पे मैं इनके नाम लिखती हूँ, फेरियोडॉक्सिन, प्लास्टोक्विनॉन, फिर मिलता है हमें साइटोक्रोम। इनका सीक्वेंस याद करना ही तो है बस डिफिकल्ट, बाकी सब तो बहुत आसान है। ये रहा साइटोक्रोम और लास्ट में होता है हमारा पीसी जो है प्लास्टोसाइनिन। इतना क्लियर है आपको? अब हम समझते हैं, ये रही मेरी पूरी कहानी के मेन कैरेक्टर्स। अब हम समझते हैं कि कहानी में क्या होता है, तो आ जाओ मेरे साथ। सबसे पहले हमारे जो इलेक्ट्रॉन्स रहते हैं, जो फोटॉन्स रहते हैं, इलेक्ट्रॉन्स रहते हैं, वो कहाँ आते हैं? तो वो सनलाइट से जाते हैं मेरे कहाँ, मेरे एक्सेसरी पिगमेंट्स में। कहाँ जाएंगे? मेरे एक्सेसरी पिगमेंट्स में। तो यहाँ रहे मेरे फोटॉन्स, ये कहाँ गए? मेरे एक्सेसरी पिगमेंट्स में। मेरे एक्सेसरी पिगमेंट्स एकदम से क्या हो जाएंगे? एक्साइटेड। क्या हो जाएंगे? एक्सेसरी पिगमेंट्स हो जाएंगे एक्साइटेड। जैसे ही मेरे एक्सेसरी पिगमेंट्स एक्साइटेड हो गए, उन्होंने किसको एक्साइट कर दिया? उन्होंने क्लोरोफिल ए को एक्साइट कर दिया। किसको कर दिया एक्साइट? क्लोरोफिल ए को। तो यहाँ मेरा क्लोरोफिल ए एक्साइट हो गया एंड उसने क्या रिलीज करा? उसने रिलीज करे इलेक्ट्रॉन्स। क्या रिलीज करे? इलेक्ट्रॉन्स। अब जो मेरा इलेक्ट्रॉन रिसेप्टर है उसका काम क्या है? उसका काम ही तो एक्सेप्ट करना है इलेक्ट्रॉन्स को। तो उसने कहा भाई तू आजा मेरे पास। तो हमारा प्राइमरी इलेक्ट्रॉन रिसेप्टर ने क्या करा? ये रहा मेरा प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर। इस प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर ने फट से इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर लिया। जैसे ही उसने एक्सेप्ट कर लिया, उसने किसको दिया? उसने दिया फेरोडॉक्सिन को। किसको दिया? फेरोडॉक्सिन को। जब वो फेरोडॉक्सिन को देता है तो तब सबसे पहले एनर्जी का रिलीज होगा। तो यहाँ पे सबसे पहली एनर्जी रिलीज होगी जब इलेक्ट्रॉन्स प्राइमरी इलेक्ट्रॉन रिसेप्टर ने फेरोडॉक्सिन को दिए। अब इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा? अब इलेक्ट्रॉन जाएगा प्लास्टोक्विनॉन के पास। प्लास्टोक्विनॉन के पास कहाँ जाएगा? उसके बाद जाएगा साइटोक्रोम के पास। साइटोक्रोम के पास जाएगा हमारे प्लास्टोसाइनिन के पास। जब हमारा इलेक्ट्रॉन सबसे लास्ट में प्लास्टोसाइनिन को एक्साइट कर देता है, वही इलेक्ट्रॉन जो निकला था मेरे मेन क्लोरोफिल जो पी एस वन से, वो वापस पी एस वन पे आ जाएगा। तो ये जो निकला था ये वापस इलेक्ट्रॉन कहाँ आ गया? पी एस वन के पास। कहाँ आ गया? पी एस वन के पास। जब ये पी एस वन के पास आता है तो तब हमारी साइटोक्रोम के इधर हमारी दूसरी एनर्जी रिलीज होती है। कहाँ क्या होती है? दूसरी एनर्जी रिलीज। तो बेसिकली हमारे साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में कितनी एनर्जी रिलीज हुई? तो दो एटीपी रिलीज होती है। किसमें? हमारी साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में। इतना क्लियर है? जो इलेक्ट्रॉन पी एस वन से निकला था वही इलेक्ट्रॉन वापस से घूम के अपना लंबा सफर करके सबसे पहले प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर के पास, फिर फेरोडॉक्सिन के पास, उसके बाद प्लास्टोक्विनॉन के पास, उसके बाद हमारे साइटोक्रोम के पास, उसके पास प्लास्टोसाइनिन, एंड वापस प्लास्टोसाइनिन से हमारे पी एस वन में आ जाता है। तो जो इलेक्ट्रॉन निकला था वही वापस आ गया। ये पिक्चर क्लियर है? तभी इसका नाम है साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन, क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन निकला था वो इलेक्ट्रॉन वापस आ गया। मैंने क्या बोला था कि मैं अभी बताऊंगी कि इसे साइक्लिक क्यों कहते हैं। मिल गया उसका आंसर। साइक्लिक इसलिए कहते हैं क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन निकला था वो इलेक्ट्रॉन वापस आ गया। क्लियर है? इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलो अब हम आते हैं नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में। यहां मैं लिख रही हूं नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन। तो बच्चों नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन कहाँ पे होता है? तो ये होता है outer membrane ऑफ थाइलाकोइड। कहाँ होता है? Outer membrane of thylakoid, outer membrane of thylakoid. इतना क्लियर है? सपोज जो मैंने आपको थाइलाकोइड्स बताए थे, फ्लैट लाइक स्ट्रक्चर्स जो थे, ये रहा वो एक स्ट्रक्चर। अगर मैं उसको बीच में डाइसेक्ट करके देखूं तो ऊपर क्या है? ऊपर है मेरा स्ट्रोमा। ये क्या है स्टूडेंट्स? ये है मेरा स्ट्रोमा। ये क्या है मेरी outer membrane ऑफ थाइलाकोइड, ये है outer membrane ऑफ थाइलाकोइड। और ये क्या है? ये है मेरा inner membrane या मैट्रिक्स ऑफ थाइलाकोइड। क्लियर? या मैट्रिक्स का है किसका? थाइलाकोइड का। इतना क्लियर है? अब बच्चों ये जो outer membrane ऑफ थाइलाकोइड रहती है, यहाँ पे रहते हैं हमारे दो फोटोसिस्टम्स। कौन से दो फोटोसिस्टम? जिसको क्या कहते हैं हम? P S one and P S two. तो यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं मेरे दो photosystem, P S one and P S two. तो ये क्या होते हैं? ये outer membrane पे होते हैं। हमने देखा था साइक्लिक में कितना फोटोसिस्टम यूज हो रहा है? सिर्फ एक। नॉन साइक्लिक में कितना हो रहा है? दो। साइक्लिक कहाँ पर हो रहा है? तो साइक्लिक होता है लैमेला में, और नॉन साइक्लिक कहाँ हो रहा है? Outer membrane of thylakoid. कोई कंफ्यूजन नहीं है ना अभी तक? चलो अब हम देखते हैं इसको डिटेल में कि ये होता कैसे है। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं बना देती हूँ अपना outer membrane जो थी किसकी? थाइलाकोइड की। और वहाँ पे रहता है मेरा कौन से दो photosystems, photosystem 2 and photosystem 1। हमने देखा था कि मेन पिगमेंट कौन सा है फोटोसिस्टम 2 में? क्लोरोफिल ए, और साथ ही इसके एक्सेसरी पिगमेंट्स हैं। तो यहाँ पे मैं लिख देती हूँ, ये है मेरा पी एस टू। कितना वेवलेंथ की लाइट अब्जॉर्ब करता है ये? 680 नैनोमीटर। तो अब भैया लाइट का सोर्स तो बना दो। तो ये रहा मेरा सन। ये क्या है? मेरा sun. In the presence of sun ही तो हो रहा है ये। अब आ जाओ, ठीक है। अब क्या होता है? अब आते हैं मेरे प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर। ये रहा मेरा प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर। फिर वापस से आ जाओ मेरा प्लास्टोक्विनॉन, साइटोक्रोम एंड प्लास्टोसाइनिन। फिर रहता है मेरा प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर एंड क्या रहेगा मेरा पी एस वन। क्या रहेगा मेरा पी एस वन, जो कितनी लाइट अब्सॉर्ब करता है? 700 नैनोमीटर। outer membrane में एक स्ट्रक्चर रहता है माय डियर स्टूडेंट्स, जिसको हम कहते हैं फेरियोडॉक्सिन। यहाँ पे नॉन साइक्लिक में फेरोडॉक्सिन कहाँ रहता है? outer membrane पे। क्लियर? चलो अब सबसे पहले हम देख लेते हैं कि ये हो क्या रहा है। तो सनलाइट ने क्या करा, अपने फोटॉन्स रिलीज करे। यहाँ पे बना देते हैं, सनलाइट ने अपने फोटॉन्स रिलीज करे और किसको दिए, एक्सेसरी पिगमेंट्स को। तो यहाँ पे निकले मेरे फोटॉन्स, कहाँ से, सन से। और किसने अब्जॉर्ब करे, सबसे पहले अब्जॉर्ब करे मेरे एक्सेसरी पिगमेंट्स ने। एक्सेसरी पिगमेंट्स के पास जैसे ही फोटॉन्स आए वो क्या हो गए, एक्साइटेड। मैं ऐदा, ठीक है, एक्साइटेड हो गए वो। अब क्या करा उन्होंने, क्लोरोफिल ए को एक्साइट कर दिया। क्लोरोफिल ए एक्साइट हो गया एंड उसने क्या रिलीज करा, उसने रिलीज करा इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन को बैठा हुआ कौन है लेने के लिए, हमारा प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर। तो ये गए मेरे प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर के पास। फिर कहाँ जाएंगे, मेरे प्लास्टोक्विनॉन के पास। उसके बाद कहाँ गए, उसके बाद जाएंगे साइटोक्रोम के पास। फिर कहाँ जाएंगे, फिर जाएंगे मेरे प्लास्टोसाइनिन के पास। कहाँ जाएंगे, प्लास्टोसाइनिन के पास। इनको मैं लेबल कर देती हूँ ताकि आपको ये सब एकदम अच्छे से याद हो जाए। ये रहा मेरा प्लास्टोक्विनॉन, साइटोक्रोम, प्लास्टोसाइनिन, ठीक है। ये रहा पी एस वन और ये रहे इसके accessory pigments. Clear, clear my dear students. अब चलो कहाँ पे थे हम, थे कि प्लास्टोसाइनिन ने क्या करे, लास्ट इलेक्ट्रॉन्स रिलीज करे और वो इलेक्ट्रॉन्स लेने के लिए कौन बैठा है हमारा, प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर। वो गए मेरे प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर के पास। फिर कहाँ गए, मेरे पी एस वन में, मेरे फोटो सिस्टम वन में। जब मेरे फोटो सिस्टम वन के पास जाते हैं, वहां से इलेक्ट्रॉन्स निकल के जाते हैं फेरियोडॉक्सिन में। कहाँ गए, फेरियोडॉक्सिन में। फेरियोडॉक्सिन में जाने के बाद वो क्या करते हैं, एन ए डी पी एच को कन्वर्ट कर देते हैं N A D P H plus H में। इतना क्लियर है? तो बच्चों फेरोडॉक्सिन कहाँ है, outer membrane पे। तो नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में एनर्जी कहाँ प्रोड्यूस हो रही है, outer membrane ऑफ थाइलाकॉइड। कहाँ हो रही है, outer membrane ऑफ थाइलाकॉइड। इतना क्लियर है आपको?
बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसका एक एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। अब स्टूडेंट्स, सबसे इंपॉर्टेंट बात इसमें गौर करने की कि सबसे पहले एनर्जी कहाँ प्रोड्यूस हुई, तो साइटोक्रोम पे सबसे पहले एटीपी का प्रोडक्शन होता है। यहाँ लिख देती हूँ, सबसे पहले जब प्लास्टोक्विनॉन ने साइटोक्रोम को दी तब एटीपी प्रोड्यूस हुई, और दूसरी एनर्जी कब प्रोड्यूस हुई, जब मेरा NADPH रिड्यूस हुआ, NADPH और प्लस में। इतना क्लियर है? तो NADPH2 जब प्रोड्यूस हुआ तो दूसरी एनर्जी मेरी तब रिलीज हुई। अब स्टूडेंट्स, ऐसे तो इलेक्ट्रॉन्स आए, ठीक है, क्लोरोफिल ए से कहाँ गए, फोटोसिस्टम 1 के पास, और फेरोडॉक्सिन ने एनर्जी रिलीज कर दी। क्या वो इलेक्ट्रॉन्स वापस फोटोसिस्टम 2 के पास आए? नहीं। तभी इसको क्या कहते हैं, नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन। एक पॉइंट क्लियर है। अब दूसरा पॉइंट, ऐसे तो हम सारे इलेक्ट्रॉन्स ले लेंगे और दे देंगे, तो बेचारे इस फोटोसिस्टम 2 के पास तो एनर्जी और इलेक्ट्रॉन्स की कमी हो जाएगी, होगी कि नहीं होगी? तो ये क्या करेगा, अब ये इलेक्ट्रॉन्स को प्रोड्यूस करने के लिए, ताकि इसके पास कमी ना हो, वो कराएगा हाइड्रोलाइसिस। तो ये क्या कराएगा, हाइड्रोलाइसिस ऑफ वाटर। क्या कराएगा, हाइड्रोलाइसिस ऑफ वाटर। इसके पास अबंडेंट में पानी भरा हुआ है, किसके पास, फोटोसिस्टम 2 के पास। वो क्या कराएगा, वो ब्रेकडाउन कराएगा वाटर का, किसमें, हमारे फोटॉन्स में, इलेक्ट्रॉन्स में और नेसेंट ऑक्सीजन में। तो क्या प्रोड्यूस करा नॉन साइक्लिक ने, सबसे पहले तो प्रोड्यूस हुआ हमारा NADPH2, फिर एक एटीपी, एक NADPH2 और एक ऑक्सीजन, क्लियर, और नेसेंट ऑक्सीजन। ये सब कुछ प्रोड्यूस हो रहा था साइक्लिक में नहीं। साइक्लिक में क्या प्रोड्यूस हो रहा था, सिर्फ दो एटीपी। क्लियर है आपको? चलो, I hope this much is clear to you कि नॉन साइक्लिक कहाँ हो रहा है, outer membrane ऑफ थाइलोकॉइड। दूसरा पॉइंट, इसमें एक एटीपी, एक NADPH और एक नेसेंट ऑक्सीजन प्रोड्यूस हो रहा है। क्लियर है? क्यों ऑक्सीजन प्रोड्यूस हो रहा है? क्योंकि इसमें हमारे इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट ना हो जाए। फोटोसिस्टम 2 के पास वो क्या करवाता है, hydrolysis of water. Hydrolysis of water के बाद उसे फोटॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स और नेसेंट ऑक्सीजन मिलते हैं। लेकिन इसी जगह इन कॉन्ट्रास्ट हमारे साइक्लिक में क्या हो रहा था बच्चों, जो इलेक्ट्रॉन्स घर से निकल रहे थे वो वापस घर को आ रहे थे, तो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी थी वहां पे नहीं। यहाँ पे है इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी, क्यों? क्योंकि ये फोटोसिस्टम 2 से तो निकल रहे हैं लेकिन वापस फोटोसिस्टम 2 के पास नहीं आ रहे। इसलिए बहुत इजी कंसेप्ट है, सिर्फ नाम पे देखो। चलो एक टैबुलर फॉर्म में सबसे पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ले लिया। अब मैम और आसान करके समझाती है, ठीक है।
अब देखो यहाँ पे मैं सिंपल भाषा में, मतलब बहुत इजी तरीका समझा रही हूँ, इतना कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है, ठीक है। चलो यहाँ पे लाइट रिएक्शन लिख देती हूँ मैं, लाइट रिएक्शन, ठीक है। यहाँ पे था मेरा नॉन साइक्लिक, यहाँ पे है साइक्लिक। क्लियर? नॉन साइक्लिक कहाँ हो रहा है? तो ये हो रहा है थाइलाकोइड की, थाइलाकोइड की आउटर, थाइलाकोइड की outer membrane में। कहाँ हो रहा है? थाइलाकोइड की outer membrane में। साइक्लिक कहाँ हो रहा है? साइक्लिक हो रहा है लैमेला में। क्लियर? इतना क्लियर है? अब देखो, अब यहाँ पे कौन से सिस्टम्स इन्वॉल्व हैं? यहाँ पे इन्वॉल्व हैं P S two and P S one. वहां पे कौन सा? सिर्फ पी एस वन। इसके नाम में क्या लिखा है? इसके नाम में लिखा है नॉन साइक्लिक, मतलब इलेक्ट्रॉन्स जो पी एस टू से निकले हैं वो वापस इलेक्ट्रॉन्स पी एस टू के पास नहीं आ रहे, लेकिन यहाँ पे जो पी एस वन से निकले हैं इलेक्ट्रॉन्स वो वापस पी एस वन के पास आ रहे हैं, तभी उसका नाम क्या है? साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन। इतना क्लियर है? अब स्टूडेंट्स एक और बात, अगर आप वापस ला रहे हो किसी इलेक्ट्रॉन को तो वहां पे क्या होगा? नो हाइड्रोलाइसिस। वहां पे क्या हो रहा है? नो हाइड्रोलाइसिस। क्यों? क्योंकि वापस इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी नहीं है। क्या इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी है? नहीं। जो इलेक्ट्रॉन्स निकले वही इलेक्ट्रॉन्स वापस आ गए। यहां पे इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी है, इसलिए हम क्या कराएंगे? हाइड्रोलाइसिस ऑफ वाटर। अब जहां हाइड्रोलाइसिस ऑफ वाटर हो रहा है वहां पे ऑक्सीजन का रिलीज हो रहा है, तो ऑक्सीजन रिलीज कहाँ मिलता है मुझे? नॉन साइक्लिक में। वहां पे ऑक्सीजन रिलीज होगा नहीं, तो नो ऑक्सीजन। क्लियर? अब बच्चों यहां पे क्या मिल रहा है मुझे नॉन साइक्लिक में? एक एटीपी, एक N A D P H two, N A D P H two, और क्या मिल रहा है बच्चों? एक नेसेंट ऑक्सीजन। क्लियर? वहां पे क्या मिल रहा है? वहां पे सिर्फ दो एटीपी मिल रही हैं, दो एटीपी मिल रही हैं। इतना क्लियर है आपको? तो ये है पूरा क्या मेरा cyclic and non cyclic photophosphorylation. Clear? कोई डाउट तो बताइए, आई विल सॉल्व इट। चलो अब थोड़ी थ्योरी देख लेते हैं।
चलो बच्चों, लाइट रिएक्शन यूजुअली इंक्लूड करती है ये फॉलोइंग स्टेप्स। कौन से? First, capturing the solar energy, हमने सनलाइट से एनर्जी ली, ठीक है। Second, splitting of water. Light reaction की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, क्या बात कर रहे हैं? लाइट रिएक्शन की। तो सबसे पहले तो in the presence of sun है वो। दूसरा, ऑक्सीजन का रिलीज हो रहा है, ठीक है, ऑक्सीजन का रिलीज हो रहा है। फिर ऑक्सीजन का रिलीज क्यों हो रहा है? क्योंकि वाटर को स्प्लिट कर रहे हैं। ऑक्सीजन का रिलीज क्यों हो रहा है? क्योंकि हम वाटर को स्प्लिट कर रहे हैं, ठीक है। Formation of higher energy organic intermediates like ATP and NADPH2। तो यहाँ पे क्या मिलता है मुझे? एक एटीपी, एक NADPH2 और क्या मिला? एक नेसेंट ऑक्सीजन, एक नेसेंट ऑक्सीजन। इतना क्लियर है आपको? चलो ना, लाइट रिएक्शन को अगर हम और डिटेल में समझें तो ये रहा मेरा फोटो सिस्टम 2। क्या करा? लाइट से क्या आए? फोटॉन्स आए, उसने एक्टिवेट करे मेरे क्लोरोफिल ए को, इलेक्ट्रॉन्स रिलीज हुए, कहाँ गए? प्लास्टोक्विनॉन के पास। प्लास्टोक्विनॉन के पास कहाँ जाएंगे वो? वो जाएंगे साइटोक्रोम के पास। साइटोक्रोम के बाद कहाँ जाएंगे वो? वो जाएंगे मेरे प्लास्टोसाइनिन के पास। चले गए मेरे प्लास्टोसाइनिन के पास। जब वो प्लास्टोसाइनिन के पास जाएंगे उसके बाद बच्चों वो इलेक्ट्रॉन वापस से किसके पास जाएगा? प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर के पास। फिर दैट विल गो टू हमारा PS1। PS1 में जाने के बाद वो कहाँ जाएंगे? मेरे फेरोडॉक्सिन के पास। ये रहा मेरा फेरोडॉक्सिन। एंड फेरोडॉक्सिन के पास जब वो जाएंगे तब क्या रिलीज होता है? NADPH2। क्या मिला? NADPH2। जब मुझे NADPH2 मिला, यहाँ पे मेरा इलेक्ट्रॉन खत्म हो गया, यूटिलाइज हो गया। इसके पास इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी हो गई। किसके पास? PS2 के पास। उसने क्या करा? हाइड्रोलाइसिस ऑफ वाटर। उसने क्या करा? हाइड्रोलाइसिस ऑफ वाटर, H2O को स्प्लिट करा ऑक्सीजन में, इलेक्ट्रॉन्स में और फोटॉन्स में। अब बच्चों ये जो फेरोडॉक्सिन था ये कहाँ है? ये outer membrane ऑफ थाइलाकोइड। इसलिए एनर्जी का प्रोडक्शन कहाँ हो रहा है इसमें? Outer membrane of thylakoid. Clear है आपको? चलो आ जाते हैं अब डार्क रिएक्शन पे। अभी तक हमने देखा लाइट रिएक्शन के दो टाइप। अब बच्चों डार्क रिएक्शन जिसे कैल्विन साइकिल और सी थ्री साइकिल भी कहते हैं। क्या कहते हैं? Calvin cycle and C three cycle. अब बच्चों डार्क रिएक्शन में हमने क्या देखा था? ये क्या है? लाइट इंडिपेंडेंट रिएक्शन। यह है हमारी लाइट इंडिपेंडेंट रिएक्शन।
अब बच्चों ये कहाँ होती है? तो ये हो रही है हमारे स्ट्रोमा में। कहाँ होती है ये? स्ट्रोमा में। और मेन फंक्शन क्या है इसका? शुगर का प्रोडक्शन। क्लियर? ये थे हमारे आउटलाइन किसकी? डार्क रिएक्शन की, जिसको हम कहते हैं कैल्विन साइकिल। अब बच्चों डार्क रिएक्शन मेनली तीन स्टेप्स में होती है। कितने? तीन स्टेप्स में हमें डार्क रिएक्शन दिखती है। कौन सा होता है वो? सबसे पहला होता है कार्बन फिक्सेशन। तो सबसे पहली स्टेप क्या है? कार्बन फिक्सेशन या कार्बोक्साइलेशन। क्या कह सकते हैं इसको हम? कार्बन फिक्सेशन या कार्बोक्साइलेशन। यहां लिख देती हूं, यहाँ कार्बन डाइऑक्साइड फिक्सेशन। इतना क्लियर है आपको? अब बच्चों दूसरी स्टेप क्या होती है? दूसरी स्टेप होती है हमारी रिडक्शन की। तो दूसरी स्टेप क्या है? रिडक्शन। तो यहां लिख देती हूं दोस्त, दूसरी स्टेप इज रिडक्शन। तीसरी स्टेप क्या है? रीजनरेशन। तीसरी स्टेप है रीजनरेशन। तो तीन स्टेप में हमें क्या दिखती है? तो तीन स्टेप में हमें दिखती है हमारी डार्क साइकिल, जिसको हम कहते हैं कैल्विन साइकिल। अब बच्चों सबसे पहले क्या होता है? तो सबसे पहले कार्बन डाइऑक्साइड फिक्सेशन में हम कार्बन डाइऑक्साइड को किससे ऐड करेंगे? रिबुलोज बिसफॉस्फेट। क्या करेंगे? Ribulose bisphosphate plus carbon dioxide. किसमें क्या मिलेगा हमें? थ्री फॉस्फोग्लिसरेट। क्या मिलेगा? थ्री फॉस्फोग्लिसरेट। क्या मिल गया मुझे? थ्री फॉस्फोग्लिसरेट। अब बच्चों ये थी मेरी पहली स्टेप, जिसको मैंने क्या कहा? कार्बन डाइऑक्साइड फिक्सेशन या कार्बोक्साइलेशन। अब बच्चों जब मैं थ्री फॉस्फोग्लिसरेट बना लेती हूँ, उसके बाद मैं क्या करूंगी? मैं इस थ्री फॉस्फोग्लिसरेट को रिड्यूस करूंगी। क्या करूंगी? रिड्यूस करूंगी। और उस स्टेप को क्या कहते हैं? रिडक्शन। उसको रिड्यूस किस में करूंगी? ग्लिसरल्डिहाइड में। किस में रिड्यूस करूंगी? ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट में। तो सबसे पहले मैंने थ्री फॉस्फोग्लिसरेट, ग्लिसरेट बनाया, ठीक है, थ्री फॉस्फोग्लिसरेट बनाया। उसके बाद मैंने क्या करा? उसके बाद मैंने उसको रिड्यूस करा किसमें? वन थ्री बिस फॉस्फोग्लिसरेट में। किसमें रिड्यूस करा? वन थ्री बिस फॉस्फोग्लिसरेट, बिस फॉस्फोग्लिसरेट। रिड्यूस कर दिया वन थ्री बिस फॉस्फोग्लिसरेट में। जब मैंने उसको रिड्यूस करा, एंड में मुझे क्या मिला? मुझे मिला ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट। क्या मिला मुझे? ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट। यही चाहिए था मुझे। क्या चाहिए था? ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट ही चाहिए था। जब मुझे ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट मिला, मैंने उसको वापस किस में प्रोड्यूस करा? आर रूबिस्को में, रिब्यूलोज बिस फॉस्फेट में। क्या प्रोड्यूस करा मैंने? आर यू बी पी फिर से प्रोड्यूस हुआ। तो जब आर यू बी पी फिर से रीजनरेट हो जाता है, उस स्टेप को क्या कहेंगे? उस स्टेप को हम कहते हैं रीजनरेशन। क्या कहते हैं? रीजनरेशन। क्लियर है? क्या कहेंगे? रीजनरेशन। तो यहाँ पे तीन चीजें याद रखनी है। क्या? कार्बन डाइऑक्साइड फिक्सेशन होती है पहली स्टेप, उसमें हम क्या करते हैं? उसमें हम ribulose bisphosphate plus carbon dioxide को किसमें कन्वर्ट करेंगे? थ्री फॉस्फोग्लिसरेट में। हमें बेसिकली थ्री फॉस्फोग्लिसरेट को किसमें कन्वर्ट करना है? हमें उसको कन्वर्ट करना है ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट में। तो मैंने थ्री फॉस्फोग्लिसरेट को कन्वर्ट कर दिया ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट में। ये स्टेप क्या हो गई? रिड्यूस। यहां से मैंने फॉस्फेट कम कर दिया, इसलिए अब मैंने उसे ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट बना दिया। अब जब मुझे ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट मिल गया, मैं वापस से क्या रीजनरेट करूंगी? मेरा रुबिलोज बिसफॉस्फेट। जब रुबिलोज बिसफॉस्फेट फिर से जनरेट होगा, उस स्टेप को क्या कहेंगे? रीजनरेशन। तो बस ये तीन चीजें इसमें याद रखनी है। क्लियर है? चलो अब बच्चों, इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? हमारी सी थ्री साइकिल की एनर्जेटिक्स। क्या? सी थ्री साइकिल की एनर्जेटिक्स। इस पे बहुत क्वेश्चन आ सकते हैं और इसको आसान का, याद करने का बहुत आसान तरीका है। कैसा? थ्री टू वन, ठीक है। तो कितने? तीन एटीपी, दो एन ए डी पी एच, ठीक है, N A D, N A D P H two और एक कार्बन डाइऑक्साइड। क्लियर है? थ्री टू वन। किसकी बात कर रही हूं मैं? मैं यहाँ पे डार्क साइकिल की बात कर रही हूँ। यहाँ पे मैं डार्क साइकिल की बात कर रही हूँ। अब बच्चों, हमें अगर ग्लूकोज का प्रोडक्शन करना है डार्क साइकिल से, तो ग्लूकोज कितना कार्बन कंपाउंड है? तो ग्लूकोज है छह कार्बन कंपाउंड का। तो कैसे करेंगे? Six into three plus six into two plus six into one. अब बताओ एटीपी कितनी प्रोड्यूस हुई डार्क रिएक्शन में? तो सिक्स थ्री ज़ा एटीन एटीपी प्रोड्यूस होती है किसमें? हमारी डार्क रिएक्शन में। कितनी प्रोड्यूस हुई एटीपी? हमें अठारह एटीपी मिलती है किसमें? डार्क रिएक्शन में। क्लियर है आपको? चलो आगे बढ़ते हैं। थ्री टू वन याद रखना, तीन एटीपी, दो एनएडीपीएच और एक कार्बन डाइऑक्साइड किसमें मिलेगा हमें? डार्क रिएक्शन में। अब बच्चों ये एक इजी तरीका आपको समझाने का कि लाइट रिएक्शन में हमने क्या करा। लाइट रिएक्शन में mainly in the presence of light हमने क्या प्रोड्यूस करी? एनर्जी, एटीपी और एनएडीपीएच की फॉर्म में। तो लाइट रिएक्शन में हमने वाटर को ब्रेक डाउन करके क्या प्रोड्यूस करा? एनएडीपीएच और एटीपी। वो जो एटीपी और एनएडीपीएच हमें मिले, हमने कहाँ दिए उन्हें? कैल्विन साइकिल में। कैल्विन साइकिल में हमें क्या मिला? कार्बन डाइऑक्साइड को फिक्सेट करा और हमने क्या रिलीज करा? हमने बनाया शुगर। हमने बनाया शुगर और वो शुगर कहाँ प्रोड्यूस हुआ? वो शुगर प्रोड्यूस हुआ स्ट्रोमा में। तो थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन और स्ट्रोमल लैमेला में जहां लाइट रिएक्शन हो रही थी, लाइट रिएक्शन का मेनली फंक्शन क्या था? एटीपी का प्रोड्यूस करना या एनर्जी का प्रोडक्शन करना। जब हमने एनर्जी का प्रोडक्शन कर लिया, वो एनर्जी हमने कहाँ दी? कैल्विन साइकिल में। कैल्विन साइकिल ने कार्बन डाइऑक्साइड की मदद से ब्रेक डाउन करके हाइड्रोलाइसिस करा के क्या प्रोड्यूस करा? शुगर का मॉलिक्यूल। और वो शुगर का मॉलिक्यूल कहाँ मिला हमें? स्ट्रोमा में। क्लियर? कितना आसान है। तो ये था पूरा photosynthesis in Higher Plants. अब हम देखते हैं बच्चों, ये हमारी लाइट रिएक्शन कंप्लीट हो गई, डार्क रिएक्शन कंप्लीट हो गई। अब हम आते हैं हमारी सी फोर साइकिल में। आ जाओ, तो सबसे पहले देख लेते हैं C four cycle. C four cycle और क्या कह सकते हैं इसे? इसे हम कहते हैं क्रैन्स एनाटॉमी। क्या कहते हैं इसे हम? क्रैन्स एनाटॉमी, ठीक है। और क्या कहते हैं? हैच एंड स्लैंग साइकिल भी कह सकते हैं। अब बच्चों हमारी सी फोर साइकिल में दो टाइप के सेल्स होते हैं। कैसे होते हैं? दो टाइप के सेल होते हैं। कौन से? मीजोफिल सेल्स और बंडल शीथ सेल्स। तो यहाँ पे दो टाइप के सेल्स होते हैं, मीजोफिल सेल्स और बंडल शीथ सेल्स। क्लियर है आपको? तो अब बच्चों देख लेते हैं इसके डायग्राम को। तो ये रहा मेरा सी फोर पाथवे। यहाँ पे दो टाइप के सेल्स होते हैं, mesophyll cell and bundle sheath cell. आ जाओ यहाँ पे हम डायग्राम से समझते हैं इसको।
ऐसा कुछ एक स्ट्रक्चर होता है। ये रहे मेरे मीजोफिल सेल्स, ठीक है, ये रही उसकी outer membrane. क्लियर? ये कौन से हैं बच्चों? ये हैं हमारे मीजोफिल सेल्स, ये रहे मीजोफिल सेल्स, ये हैं हमारे बंडल शीथ सेल्स, ठीक है, ये रहे बंडल शीथ सेल्स। क्लियर है आपको? अब बच्चों जो हमारे मीजोफिल सेल्स होते हैं इनमें क्या होगा? इनमें जो हमारी पहली स्टेप होगी वो होगी फॉस्फो इनॉल पाइरुवेट के साथ। कौन सी होगी? फॉस्फो इनॉल पाइरुवेट। यहाँ बना देती हूँ पी पी, जिसको क्या कहते हैं? Phospho enol pyruvate in the presence of carbon dioxide. तो phospho enol pyruvate in the presence of carbon dioxide हमें क्या देगा? ऑक्सैलो एसिटिक एसिड। क्या मिला मुझे यहाँ पे? मुझे मिला oxalo acetic acid. Clear? Oxalo acetic acid किसमें ब्रेक डाउन करता है? इसे हम ब्रेक डाउन करते हैं मेलेट में। किसमें ब्रेक डाउन करा? मेलेट में। ये मेलेट फिर कहाँ जाता है? बंडल शीथ सेल में। अब ये मेलेट कहाँ आ गया? अब ये मेलेट आ गया बंडल शीथ सेल्स में। बंडल शीथ सेल्स के बाद ये क्या रिलीज करता है? Carbon dioxide. ये कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ जाएगी? ये कार्बन डाइऑक्साइड वापस से सी थ्री पाथवे में चली जाएगी। भेज देते हैं इसे वापस। ये कार्बन डाइऑक्साइड वापस से सी थ्री पाथवे में चली गई। अब बच्चों जब ये, अ, मेलेट हमें कहाँ मिल जाता है? बंडल शीथ सेल में। देन ये वापस से किस में कन्वर्ट होता है? फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट में। एंड इसे कहाँ पहुंचा देते हैं हम? मीजोफिल सेल्स में। तो ये कहाँ पहुंच गया? हमारी मीजोफिल सेल्स में। तो इस साइकिल को क्या कहते हैं हम? इसको हम कहते हैं सी फोर पाथवे, और क्या कह सकते हो? Hatch and Schlenk cycle and Kranz anatomy भी कह सकते हो। क्लियर है आपको? चलो इसका एक बार डायग्राम देख लेते हैं। तो स्टूडेंट्स सबसे पहले हमने क्या करा, हमने फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट को किसमें कन्वर्ट करा? ऑक्सैलो एसिटेट में, in the presence of enzyme PEPcase. Case stands for carboxylase. तो कन्वर्ट कर दिया हमने किसमें?
फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट को ऑक्सैलो एसिटिक एसिड में। जब हमने इसे ऑक्सैलो एसिटिक एसिड में कन्वर्ट करा, उसके बाद हमने इसे किसमें कन्वर्ट करा? मेलेट में। मेलेट में कन्वर्ट करने के बाद हमने इसको कहाँ भेजा? हमने इसको भेजा हमारे बंडल शीथ सेल्स में। बंडल शीथ सेल्स में ये क्या करता है? कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज करता है। वो कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ जाएगी? मेरी कैल्विन साइकिल में। वो जाएगी मेरी सी थ्री साइकिल में। सी थ्री साइकिल में जाके वो क्या प्रोड्यूस करेगी? शुगर। कहाँ? मेरे स्ट्रोमा में। कितना ही आसान है। उसके बाद हम इसे वापस में किसमें कन्वर्ट करेंगे? पेप में, फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट में। और कहाँ भेज देंगे उसे? हम वापस हम भेज देंगे मीजोफिल सेल्स में। तो ये क्या था? ये था मेरा सी फोर पाथवे। क्लियर है? कितना आसान है, सब कुछ कनेक्टेड है। आपको अगर एक कंसेप्ट आ गया समझ में स्टूडेंट्स, तो आपको पूरा photosynthesis समझ आ जाएगा। क्लियर है? चलो अब एक और लास्ट चीज बची है, वो है कैम साइकिल। क्या बचा है? Cam cycle. Cam cycle कहाँ होता है? तो कैम साइकिल यूजुअली डेजर्ट वाले प्लांट्स में होता है, जिसको हम क्या कहते हैं? सक्यूलेंट्स। क्या कहते हैं उन्हें? सक्यूलेंट्स। क्यों कहते हैं उन्हें सक्यूलेंट्स? क्योंकि इनको वाटर लॉस प्रिवेंट करना है, इनको वाटर लॉस प्रिवेंट करना है। ऑलरेडी डेजर्ट में रहते हैं, इन बेचारों के पास ऑलरेडी पानी की बहुत कमी है। आप अगर और ज़्यादा वाटर लॉस कर दोगे तो ये बेचारे तो मर जाएंगे। इसलिए सक्यूलेंट्स में क्या होता है? सक्यूलेंट्स में होती है कैम साइकिल। क्या होता है बच्चों? तो कैम साइकिल फर्दर डिवाइड होती है किसमें? नाइट में और डे में। चलो देख लेते हैं कि रात में क्या होता है और दिन में क्या होता है। तो रात में क्या होता है बच्चों, हमारा जब हम फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट को in the presence of carbon dioxide with the help of enzyme PEPcase, very good, with the help of enzyme PEPcase, जिसे हम पेप कार्बोक्साइलेज भी कह सकते हैं, पेप कार्बोक्साइलेज भी कहते हैं, किसमें प्रोड्यूस करते हैं? उसको कन्वर्ट करते हैं ऑक्सैलो एसिटिक एसिड में। वो किसमें कन्वर्ट होता है? मेलेट में। जब हम उसे मेलेट में कन्वर्ट करते हैं बच्चों, तो क्या होता है? हमारी सेल में मेलेट का कॉन्सेंट्रेशन बहुत बढ़ जाता है। क्या हुआ? सेल में कॉन्सेंट्रेशन ऑफ मेलेट बहुत बढ़ गया। जब मेलेट का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ जाता है तो क्या होगा? उस सेल को हाइपोटोनिक स्टेट में चला जाएगा। वो वो कैसी स्टेट में चला जाएगा? हाइपोटोनिक। एंड जब भी सेल हाइपोटोनिक होती है तो वो क्या करती है? बाहर से बुलाती है कि भैया आ जाओ, सारा का सारा सेल के अंदर पानी भर जाए। तो क्या हो जाएगा? सेल के अंदर एंडोऑस्मोसिस होगा। क्या होगा? एंडोऑस्मोसिस। जैसे ही एंडोऑस्मोसिस होगा, स्टोमेटा क्या हो जाएगा? स्टोमेटा ओपन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? स्टोमेटा ओपन हो जाएगा और वाटर लॉस डिक्रीज हो जाएगा। क्या हो जाएगा? वाटर लॉस डिक्रीज। तो सबसे पहले नाइट में हमने क्या करा? कार्बन डाइऑक्साइड का फिक्सेशन करा और क्या करा हमने? वाटर लॉस को रिड्यूस करा। क्या करा? वाटर लॉस का रिडक्शन। कैसे? हमने पेप्केज एंजाइम से ऑक्सैलो एसिड में कन्वर्ट करा, एसिटिक एसिड में, उसके बाद मेलेट में। मेलेट की वजह से सेल हाइपोटोनिक हो गई, हाइपोटोनिक स्टेट की वजह से उसमें एंडोऑस्मोसिस हो गया। जैसे ही उसमें एंडोऑस्मोसिस हुआ, सारा सेल के अंदर पानी आ गया, स्टोमेटा ओपन हो गया एंड वाटर लॉस कम हो गया। अब बच्चों दिन में क्या होता है? तो डे में कोई कार्बन डाइऑक्साइड फिक्सेशन होता ही नहीं है, तो नो कार्बन डाइऑक्साइड फिक्सेशन। जब कार्बन डाइऑक्साइड फिक्सेशन है ही नहीं तो स्टोमेटा क्या है? क्लोज्ड। तो स्टोमेटा क्या है? क्लोज। क्लियर है आपको? तो ये क्या है? कैम साइकिल। ये कहाँ पे होती है? ये होती है सक्यूलेंट्स में, डेजर्ट वाले प्लांट्स में, जहाँ पे हमें वाटर लॉस को बचाना है। बेचारों के पास ऑलरेडी पानी कम है, इनका पानी जितना है वो भी ले लोगे तो ये तो मर जाएंगे। इसलिए हम कार्बन डाइऑक्साइड फिक्सेशन करके स्टोमेटा को ओपन रखते हैं, जिससे वाटर लॉस कम हो जाता है। बच गए हमारे प्लांट्स, बच गए। ठीक है, तो ये थी हमारी कैम साइकिल। और क्या छोड़ा हमने? हाँ, हमने इनकी स्टेजेस छोड़ी थी, तो आ जाओ देख लेते हैं। हम देखते हैं अभी कैल्विन साइकिल की तीन स्टेजेस। जो डार्क रिएक्शन साइकिल थी उनकी तीन स्टेजेस क्या थी? पहली स्टेज थी स्टूडेंट्स हमारी हमारी फिक्सेशन कार्बन डाइऑक्साइड की। दूसरी स्टेज क्या थी हमारी? रिडक्शन, जिसमें हम फॉस्फोग्लिसरेट को ग्लिसरल्डिहाइड में कन्वर्ट कर रहे थे। उसके बाद रीजनरेशन, जिसमें हम वापस रिबुलोज बिसफॉस्फेट को रीजनरेट कर रहे थे। क्लियर है? हमने सी फोर पाथवे कर लिया। तो आज हमने क्या क्या कर लिया? आज हमने सबसे पहले photosynthesis में लाइट रिएक्शन देख ली, जिसमें हमने नॉन साइक्लिक एंड साइक्लिक देखा। उसके बाद हमने क्या देखा? उसके बाद हमने C three pathway Calvin cycle देखी, जिसमें क्या था बच्चों, जिसको हम कैल्विन साइकिल डार्क रिएक्शन भी कह सकते हैं। उसके बाद हमने देखा C four pathway and then हमने लास्ट में देखा था कैम साइकिल। क्लियर है आपको?
इसी के साथ ख़त्म होता है हमारा photosynthesis in Higher Plants. मेरे पास आपके लिए एक बहुत अच्छी गुड न्यूज़ है, वो है Magnet Brains अब प्रोवाइड करते हैं अपने खुद का platform. All you have to do is just go on and visit www.magnetbrains.com. जैसे ही आप हमारी वेबसाइट पे जाएंगे एक ऐसा पेज ओपन अप होगा। आपको बस सेलेक्ट करना है कि आपको इंग्लिश में देखनी है या हिंदी में देखनी है। जैसे ही आप अपना मीडियम सेलेक्ट कर लेंगे एक ऐसा पेज ओपन अप होगा। आपको अगर मेरे बायोटेक की वीडियोस देखनी है तो just click on watch now biotechnology. जैसे ही आप Biotechnology पे जाएंगे स्टूडेंट्स, एक ऐसा पेज ओपन अप होगा जिसमें कंप्लीट चैप्टर ओवरव्यू है, कौन-कौन से चैप्टर्स अपलोड हो चुके हैं, कौन-कौन से होने वाले हैं। आपको क्या करना है, बस इस प्ले बटन को दबाना है एंड आप पूरी वीडियो घर बैठे फ्री में स्ट्रीम कर सकते हो। आपको पता ही है Magnet Brains प्रोवाइड करता है एकदम फ्री एजुकेशन किंडरगार्टन से लेके क्लास 12th के लिए, only and only for your bright future students. So stay tuned and बहुत सारी नॉलेज है, जितनी ले सकते हो उतनी लेनी चाहिए। Thank you so much.